घुल मिल के सभी के साथ रहना ये तो फितरत है मेरी। देखो मेरी मम्मी हमेशा कहती है, बनना है तो भिंडी और करेले की तरह मत बनो, जो अलग अलग ही खाने में अच्छा लगता है। हमेशा बनो आलू की तरह, जो सभी चीज़ों में डले और सभी के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे। तो आज मैं लेके आई हूँ हर किचन में मौजूद kacche aalu से बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा, कुरकुरा सा, करारा सा नाश्ता, जिसके सामने आप समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। इसे बनाने के लिए हमने बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल किया है। यदि आप समोसा और कचौड़ी खाने के शौकीन हैं, सिर्फ इसलिए नहीं खाते क्योंकि वो डीप फ्राई होते हैं, तो इस रेसिपी को आप दिल खोल के खाइए क्योंकि ये बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं है, बहुत ही कम तेल में है और बनाने में बहुत ही आसान है, किचन की बेसिक चीज़ों के साथ बन जाती है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज के आलू लिए हैं, अब इसको हम फटाफट छील लेंगे। तो यहाँ पे मेरे मीडियम साइज के थे तो मैंने दो लिए हैं, अगर आपका बड़ा है तो आप सिर्फ एक लेना। वेट नहीं, आलू हमारा मुश्किल से 20 ग्राम है। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फटाफट आलू को छील लेते हैं। तब तक आप कमेंट करके बताइए कि हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा डियर। तो चलिए छील लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों आलू को छीलने के बाद इस तरीके से मैंने ठंडे पानी में डाल दिया है ताकि आलू बिल्कुल भी काला ना पड़े। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आलू को आपको ठंडे पानी में ही डालना है। अगर आपके पास ठंडा पानी ना हो तो आप रूम टेम्परेचर का भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमने ले लिया ग्रेटर। यहाँ पे ना मैंने बहुत ज़्यादा मोटा वाला लिया है ना बहुत ज़्यादा महीन वाला, मीडियम वाला। और इस तरीके से आलू के लच्छे को हम पानी में ग्रेट करेंगे। इससे लच्छे हमारे बिल्कुल खिले खिले से रहेंगे और बिल्कुल अच्छे से इस तरह से काले नहीं पड़ेंगे, सफ़ेद सफ़ेद रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें फटाफट आलू को ग्रेट कर लेना है। तो फ्रेंड आपको इस रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इस रेसिपी को दिल खोल के शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे हम फटाफट आलू को ग्रेट कर लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों आलू को मैंने इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। लच्छे हमारे देखिए किस तरीके से पतले पतले और लंबे लंबे और इस तरीके से खिले खिले से आए हैं क्योंकि हमने इसको ठंडे पानी में ग्रेट किया था। अब इसको हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मसलते हुए इसका हम सारा स्टार्च निकाल लेंगे, क्योंकि स्टार्च अगर नहीं निकालेंगे तो रेसिपी कुरकुरी और Crispy नहीं बनेगी। तो यहाँ पे इसको हल्के हाथों से दबा के इस तरीके से प्लेट में फैला देंगे। तो यहाँ पे हम 3 से 4 पानी इसको हमें बिल्कुल अच्छे से वॉश करना है ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए। और यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि पानी जो निकलेगा उसको आप फेंकना मत, आप इसको पौधों में डाल देंगे तो पौधों की अच्छे से ग्रोथ हो जाएगी और पानी का सही यूज़ हो जाएगा। तो चलिए 3 से 4 पानी लच्छों को वॉश करके लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए आलू के लच्छे को मैंने 3 से 4 पानी अच्छे से वॉश कर दिया। लच्छे हमारे बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं, सारा स्टार्च इसका निकल चुका है, एकदम खिले खिले से है। अब यहाँ पे एक बड़े साइज का बर्तन ले लेंगे और उनके अंदर हम इन लच्छों को ट्रांसफ़र करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए लच्छों को मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हर किचन में मौजूद सूजी, जिसको रवा बोलते हैं, समेलिया बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है इस रेसिपी को बनाने के लिए। अगर आपके पास मोटी वाली हो तो मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड कर लीजिएगा, बारीक हो जाएगी। यहाँ पर मैंने एक छोटा कप डाला है, अगर आप कटोरी से नापेंगे तो आपको एक छोटी कटोरी लग जाएगी। तो यहाँ पे अब इसके बाद हम इसको टेक्सचर के लिए बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर देने के लिए क्या डालेंगे, चार चम्मच बेसन, मोटा महीन जो भी बेसन हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चार छोटा चम्मच डाल दीजिए, बड़ा है तो सिर्फ दो ही लगेगा। अब इसके बाद इसमें कुछ मसाले जाएंगे, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा सौंफ, थोड़ा सा जीरा। और जब भी कोई चीज़ बनाए तो उसमें थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा कलर आएगा, अगर नहीं है तो इसके भी कर सकते हैं। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग। हींग आपको ज़रूर डालनी है, ये टेस्ट को बढ़ाने के साथ साथ बेसन की कोई भी चीज़ बनाएंगे तो अगर उसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। और अब इसके बाद लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये मेरा होम मेड है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और एक चुटकी हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मिला लिया है। नमक हमें अभी नहीं डालना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मिलाने के बाद अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा गिलास पानी लिया था, जो आधा गिलास लिया था वो हम इसके अंदर डाल के इस तरीके से मिक्स कर देंगे पहले, क्योंकि आलू के लच्छों में खुद का पानी होता है तो एक साथ ज़्यादा पानी डालने की गलती मत कीजिएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें इसको छोड़ देना है कम से कम पाँच मिनट के लिए, ताकि आलू के लच्छे जितना पानी छोड़ना है वो छोड़ दे। फिर उसके बाद हम इसमें पानी और इस्तेमाल करेंगे अगर हमको ज़रूरत महसूस होगी तो। तो चलिए इसको कवर करके हम साइड में रख देते हैं, तब तक दूसरा काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक पैन ले लिया है, पैन को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब हमारा पैन गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक चम्मच डालेंगे साबुत धनिया। तो अगर आपके पास साबुत धनिया ना हो तो आप इसकी जगह पे कुटा हुआ धनिया भी डाल सकते हैं। फिर एक चम्मच जीरा दस से पंद्रह सेकंड चटका लेंगे। एक चम्मच चने की दाल जिसको मैंने अच्छे से कपड़े से पोंछ के लिया, भिगो के नहीं लिया है। सारी चीज़ों को हमें दस से पंद्रह सेकंड चटकाने के बाद अब इसमें एक चम्मच हमें डाल देना है उड़द की दाल। यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखना है और जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा। अगर आपके पास धुली हुई उड़द की दाल ना हो तो आप इसकी जगह पे मसूर की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो हमने साबुत खड़ी लाल मिर्च को इस तरीके से तोड़ लिया है, इसको भी हम दस से पंद्रह सेकंड भून लेंगे। अब गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जार में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया, बिना पानी डाले हम इसको पीस लेंगे। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, हल्का सा इसको मैंने दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं किया है। यहाँ पे हम वापस से पैन को गर्म कर लेंगे और अब इसमें हम वापस से आधा चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरीके से दरदरा रखा है, आपको करीब से दिखा देते हैं। इस तरीके से दरदरा इसलिए रखा है क्योंकि बाद में हम इसे इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तब इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे, जिसको हमने इस तरीके से लंबा लंबा मोटा मोटा कट कर लिया है। प्याज को हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से सौटे करेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को काला करने की गलती नहीं करनी है, नहीं तो इसका कलर भी अच्छा नहीं आएगा, लुक भी अच्छा नहीं आएगा। जब हमारी प्याज हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी तब इसमें हम डालेंगे तीन कलियाँ लहसुन की। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। और फिर इसके बाद एक इंच का अदरक डालेंगे। अदरक ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छे से फ्लेवर इन्हेंस होता है। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से भून लिया है, काला बिल्कुल भी नहीं किया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे इमली। तो यहाँ पे मैंने इमली के बीज को निकाल लिया है। अगर आपके पास इमली ना हो तो आप इसकी जगह पे ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो इमली के बीज निकाल के अच्छे से लेना है, बीज के साथ नहीं लेना है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखा नारियल एक चम्मच। अगर आपके पास फ्रेश वाला हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सूखा नारियल डालने के बाद इसको हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे। अगर आपके पास सूखा नारियल या ताज़ा नारियल कुछ भी ना हो तो आप इसकी जगह पे सफ़ेद तिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे इसी में, इसीलिए हमने इसको दरदरा पीसा था। तो देखिए इस तरीके से ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि पीसने में कोई दिक्कत ना हो, चार से पाँच चम्मच। और अब इसको हम अच्छे से पीस के स्मूथ तरीके से पेस्ट बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, बिल्कुल अच्छे से पिस जाता है। अब इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा चटपटेपन के लिए चुटकी भर चाट मसाला डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में, सॉरी कटोरी में। तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जो जिससे इसका जो इसका टेस्ट है वो भी इन्हेंस हो जाएगा, इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। और दूसरी बात, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसकी थिकनेस को गाढ़ा गाढ़ा रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया। तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक चम्मच तेल को अच्छे से धुआंधार गर्म कर लिया। फिर मैंने थोड़ा सा सरसों लिया है और थोड़ा सा मैंने जीरा और एक चुटकी हींग, इसको डाल के 10 से 15 सेकंड चटका लेंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे और इस तरीके से ऐड कर देंगे।
और ये देखिए, तड़का लगने के बाद जो चटनी का लुक है वो कितना अच्छा हो गया है और टेस्ट बढ़ गया और सेल्फ लाइफ भी इसकी बढ़ गई है। दस से पंद्रह दिन तक ये चटनी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और इस चटनी के साथ कोई भी नाश्ता सर्व करेंगे उसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं और आगे का काम करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है चार स्लाइस वाइट वाली ब्रेड। आप चाहे तो ब्राउन वाली भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे लार्ज साइज लिया है, अगर आपके पास स्मॉल है तो आप आठ पीस लीजिएगा, लार्ज है तो चार पीस चल जाएंगे। यहाँ पे हमें ना ब्रेड के किनारों को निकालना है, कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। ब्रेड को इस तरीके से हम छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से तोड़ लेंगे। ये देखिए, तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बड़ों को भी पसंद आएगी। तो फ्रेंड इस रेसिपी को आप एक बार मेरे कहने पे ज़रूर बना के देखिएगा, आपको खा के मज़ा आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से बहुत ज़्यादा इसको छोटा या बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं, इस तरीके से रफली कट कर लेना है, यानी इस तरीके से तोड़ लेना है। यहाँ पे ब्रेड अगर आपके पास फ्रेश वाली ना हो तो आप ब्रेड गम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश ब्रेड के साथ बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, क्योंकि फ्रेश चीज़ों की बात ही दूसरी होती है डियर। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार लेंगे, ना बड़ा वाला ना मीडियम वाला, सबसे छोटा वाला लेंगे और उसके अंदर इस तरीके से ब्रेड को डाल देंगे जिसको हमने तोड़ लिया है। तो अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा फुल है, जैसे ही इसको हम पीसेंगे ये अपने आप कम हो जाएगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आराम से बन जाएगी रेसिपी। अब इसमें हमें कोई भी मसाले, कोई भी नमक या फिर पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। इसको कवर करके हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। पीसते समय आपको ख्याल ये रखना है बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा मोटा सा पीसेंगे, उससे रेसिपी का रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, इस तरीके से दरदरा सा पीस लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है। अब इसको एक बड़े साइज़ के बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे सारा का सारा। तो यहाँ पे मैं चार ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आठ ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं डियर। यहाँ पे देखिए इस तरीके से अब इनको इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे, क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक ग्रीन चिली जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है, एक शिमला मिर्च। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं, तो इस तरीके से आप उनको खिला सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन वाली ली है, आप चाहे तो येलो और रेड वाली ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून डाला है गाजर, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट करके डाला है, आप चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल देंगे, अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं डियर। फिर यहाँ पे एक इंच के अदरक को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप पुदीने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा मोटी वाली सौंफ, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च, क्योंकि हमने एक हरी मिर्च भी डाली है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना जितना खाते हैं।
यहाँ पे अब इसमें डालेंगे चटपटेपन के लिए चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और एक चुटकी हम डालेंगे हींग हींग ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अब इसमें एक चुटकी जाएगा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है, नहीं तो क्या होता है, पीलेपन की जगह पे लालपन आ जाता है, जो देखने में अच्छा नहीं लगता है। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसमें और वेजिटेबल भी डाल सकते हैं। तो ये रेसिपी में हम आलू का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, आप चाहें तो आलू को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून तक ऑयल, जिससे ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और Crispy बनेगी और अंदर से जालीदार बनेगी। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अब इसको कुरकुरा और Crispy बनाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे दो टेबल स्पून तक सूजी, जिसको रवा भी बोलते हैं, सेमोलिना भी बोलते हैं। यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है, सिर्फ दो चम्मच काफ़ी है। तो सूजी डालने से क्या होगा कि ये रेसिपी बहुत ही मज़े की बनेगी और ब्रेड की वजह से Crispy और क्रंची बनेगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इस तरीके से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी, थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तीन से चार चम्मच पानी डाल के अब इसको हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे हाथों से आप मिक्स करेंगे तो इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से होने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हमने सूजी डाली है तो हम इसको कम से कम दो मिनट का टाइम देंगे, क्योंकि मैंने बारीक वाली सूजी डाली है। अगर आपने मोटी वाली डाली है तो आपको पाँच मिनट लग जाएगा। तो यहाँ पे इसको हमें आप साइड में रख देना है जब तक ये फूलेगा, फिर हम इसको बनाना शुरू करेंगे। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं, जब तक ये फूलेगा तब तक दूसरा काम करते हैं। तो फ्रेंड तीन से चार मिनट हो चुका था इसको रस पे रखे हुए। यहाँ पे देखिए जितना पानी छोड़ना था छोड़ दिया। इस तरीके से देखिए ये इस तरह से हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा है तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, चार से पाँच चम्मच, और इसको अच्छे से मिलाते हुए इस तरह से इसका हम घोल बना लेंगे, जो बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा पतला। तो देखिए इसी तरीके से आपका होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला बना लेंगे तो रेसिपी को बनाने के लिए आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा और गैस की भी बर्बादी होगी। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक इंच का अदरक लिया, जिसको इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। अगर आप अदरक नहीं खाते तो स्किप कर सकते। और एक ग्रीन चिली लिया, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये ज़रूर डालिएगा। और लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। और अभी तक हमने इसके अंदर क्या नहीं डाला है, किस किस को याद है कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइएगा। और अब इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हमें लास्ट में ही डालना है, क्योंकि नमक अगर हम पहले डाल देंगे तो जो आलू के लच्छे हैं बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देंगे, फिर आप इस रेसिपी को संभाल नहीं पाएंगे। इसीलिए जो टिप एंड ट्रिक दे रहे हैं उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा।
तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें लास्ट में नमक डाल के मिक्स कर देना है और अब हम चलते हैं इसको बनाने की प्रोसेस की तरफ। तो आज की इस रेसिपी में हमारा एक बहुत ही प्यारा सा सवाल है आप सभी व्यूवर्स के लिए कि इस रेसिपी में मैंने कितने ब्रेड का इस्तेमाल किया है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइएगा। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी और फैला हुआ लीजिए। अब इसमें हम एक टेबल स्पून तक ऑयल डाल देंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे ज़ीरा। तो यहाँ पे ज़ीरा हमने डाला है चौथाई चम्मच। जीरे को हमें अच्छे से चटका लेना है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे सरसों। तो राई अलग होती है, सरसों अलग होती है। दोनों चीज़ों को हमें 10 से 15 सेकंड अच्छे से चटका लेना है, काला बिल्कुल भी नहीं करना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से चटक जाएगी तो हमारा जो मिश्रण हमने बना के रखा था उसको हम एक बार इस तरीके से फेंट लेंगे और इस तरह से डाल देंगे सारा का सारा इसके ऊपर। यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, जितना पानी इसके अंदर मौजूद है उसी से ये बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें कंटिन्यू चलाते हुए इसको पका लेना है। यहाँ पे इसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है क्योंकि सूजी और बेसन बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है। इसीलिए जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा ताकि बिल्कुल भी जले ना, और मुश्किल से एक से दो मिनट में ही ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो जाता है। तो इसको छोड़ के जाने की गलती मत कीजिएगा। तो फ्रेंड रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक ज़रूर दे दीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ दिल खोल के इस रेसिपी को शेयर कर दीजिए। तो यहाँ पे जो आलू के लच्छे हैं वो इस तरीके से हमने बनाए हैं पतले पतले कि उसको कुक होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमारा ये कलर चेंज करना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पे हमें इसको इतना पकाना है कि ये बिल्कुल अच्छे से सिमटने लगे और पैन छोड़ने लगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप इसको इस तरह से भी चला सकते हैं। अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो मत करना ऐसे, नहीं तो आप जल भी सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमारा जो मिश्रण था बिल्कुल अच्छे से सिमटने लगा है। और यहाँ पे हमें इसको बहुत ज़्यादा कुक करने की गलती नहीं करनी है। हमें इसको इतना कुक करना है कि अच्छे से बस कलर चेंज कर दे और अच्छे से हो जाए। तो फ्रेंड अगर आपको रेसिपी में कुछ और चाहिए यानी कोई और नाश्ता चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत ही आसान आसान से नाश्ते। तो अब इसको हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। ये पक गया है बिल्कुल अच्छे से, इतना ही हमें इसको पकाना है अस्सी परसेंट तक ही। और अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। काफ़ी ज़्यादा जल रहा है, इस तरह से लीजिए और इसको इस तरह से गोला बनाइए। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको कुक होते हुए, बिल्कुल अच्छे से हमारा ये कुक हो चुका है। कलर भी बिल्कुल अच्छे से चेंज हो गया है, ये देखिए। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। इस तरीके से आप थोड़ा सा लीजिए और इसका गोला बनाइए। अगर गोला बिल्कुल अच्छे से स्मूथ बनना है, बिल्कुल भी क्रैक नहीं पड़ रहा है तो समझ जाइए परफेक्ट है। अगर क्रैक पड़ रहा है तो आपको थोड़ा सा और पकाना है। तो यहाँ पे हमने इसको अस्सी परसेंट तक पका लिया, बीस परसेंट कच्चा है। अब इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए ट्रांसफ़र करते हैं।
तो इसको हम इस बर्तन में लगाएंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इसके अंदर ऑयल लगा देते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छे से नाश्ता निकल जाए और चिपके ना। अगर आपके पास इस तरीके की ट्रे ना हो तो आप इसकी जगह पे नॉर्मल थाली ले सकते हैं, प्लेट ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। नहीं तो आप इसको चकले पे रख के बेल भी सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसके अंदर अपना मिश्रण पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद इस तरीके से हम इसको फैला देंगे। तो हल्का सा गरम गरम होगा तभी आपको इसको फैला देना है। जो चम्मच में लगा है उसको भी हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे अपनी हथेलियों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए ताकि ये चिपके ना, और इस तरीके से आप इसको फैला लीजिए। काफ़ी ज़्यादा गर्म है। और इसको हम कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। और पाँच मिनट में जब ये सेट हो जाएगा तब हम इसको यूज़ करेंगे। तो जब तक ये सेट हो रहा है इसे साइड में रखते हैं और दूसरा काम करते हैं, यानी अपना जो मिश्रण हमने रखा था ब्रेड वाला वो भी सेट हो चुका होगा अब तक, उसको यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड तीन से चार मिनट हो चुका है। यहाँ पे इसको रेस्ट पे रखे हुए सारा डो हमारा बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है, टाइट हो गया है। अब यहाँ पे हम इसको इस तरीके से ले लेंगे। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं जो आपको पसंद है। आप इसे फोर एंगल में, थ्री एंगल में, कटलेट शेप में, गोल, किसी तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैसे बनाऊँगी, इस तरीके से पहले इसको गोल गोल बना लूँगी नींबू के आकार का, फिर इस तरीके से चपटा कर दूँगी, ये देखिए, और किनारों किनारों से हल्का सा इस तरह से घुमा दूँगी। तो मुझे ये शेप बहुत ही आसान लगता है और बनाने में कोई झंझट नहीं है, क्योंकि टेस्ट तो सभी का सेम आएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से बना के इसको एक प्लेट में रख लेंगे। और यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट से टिप दूंगी। यहाँ पे देखिए आपको नींबू के आकार का ही गोला लेना है और यहाँ पे आपको इस तरह से फ्लैट करने के बाद किनारों से हल्का हल्का सा इस तरह से कर देना है, क्योंकि इसमें वेजिटेबल पड़ा है तो थोड़ा सा ये बिखरता है। तो आप इसको इस तरह से कर देंगे तो बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। और दूसरी बात, इसको बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला मत बनाना, इसकी थिकनेस हमें इतनी रखनी है। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं। आप इस तरीके से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में रख सकते हैं। जब आपका दिल करे या मेहमान आए आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही आसान है, चार ब्रेड से बन जाता है और पूरे फैमिली वालों को आप इसे दिल खोल के खिला सकते हैं। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप इसमें आठ ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आलू का भी झंझट नहीं है, तो जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे इस रेसिपी को बनाइए, खाइए। तो चलिए बना लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से पहला बैच मैंने रेडी कर लिया है, बाकी मैं बाद में बनाऊंगी। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने की प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहे तो पैन भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा फैला और भारी लीजिए, यानी मोटे तले का लीजिए ताकि ये फटाफट बन जाए। तो यहाँ पे तेल जब बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस रेसिपी को हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। हाई फ्लेम पे इसलिए नहीं पकाना है क्योंकि हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो क्या होगा, ऊपर से तो कलर पकड़ लेगा लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। और दूसरी बात, खस्ता तो बिल्कुल ही नहीं बनेगा और अंदर से जालीदार भी नहीं बनेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें इसको अंदर डाल देना है बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से।
बहुत ज़्यादा हाथ को घुसेड़ना नहीं है, नहीं तो जल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एक बार में उतना ही डालिए जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए एक बार में मैंने इतना डाल दिया है। अब इसको हम दो मिनट के लिए पकने देंगे और दो मिनट के बाद हम इसको टर्न कर लेंगे। तो हमारा एक बचा हुआ है तो उसको हम बाद में थोड़ी ना पकाएंगे, उसको भी हम इसी में डाल देंगे। और अब इसको दो मिनट मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे, फिर उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको हम टर्न कर देंगे। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है। यहाँ पे इसको टर्न करने के बाद इसे दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने सारे पलट दिए हैं। चलिए दूसरे साइड भी दो मिनट पका लेते हैं, फिर इसको निकाल लेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से भी पकते हुए। यहाँ पे देखिए इस तरीके से अब इसको हम फटाफट निकाल लेंगे छन्ने में, ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। देख लीजिए कितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है। जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में उससे ज़्यादा मज़ेदार है और बनाने में उससे ज़्यादा ईजी है। तो बहुत ही आसान रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर बनाइए। तो चलिए सर्व करके आपको इसका फाइनल नज़र दिखाते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल नज़र कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में उससे ज़्यादा Crispy है। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा Crispy है, काफ़ी ज़्यादा गर्म है। जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा और ही Crispy होता जाएगा। और अंदर से देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, माउथ मेल्टिंग है। जैसे ही मुंह में रखेंगे वैसे ही घुल जाएगा। और यहाँ पे ये वाली चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही लेवल का है। आप एक बार इस नाश्ते को इस चटनी के साथ बना लेंगे तो जब भी बनाएंगे चटनी ज़रूर बनाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये रेसिपी बहुत ही अमेजिंग होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा कम चीज़ों से बन जाती है, किचन की बेसिक चीज़ों के साथ बन जाती है। तो एक बार मेरे कहने पे इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिएगा। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। जब भी आपके यहाँ एकदम से मेहमान आ जाए और आपके पास चार ब्रेड पड़ी हो तो आप इस रेसिपी को बना के उनका दिल जीत सकते हैं। तो फ्रेंड रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो मेरी मेहनत को एक लाइक ज़रूर देना डियर। तो चलिए इस रेसिपी को हम साइड में रखते हैं और दूसरी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। वो ठंडी हो गई होगी अब तक। तो फ्रेंड पाँच मिनट हो चुका है इस मिश्रण को रेस्ट पे रखे हुए। देखिए बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। जब ये सेट हो जाएगा तब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो कटिंग हमें किस तरीके से करनी है, इस तरह से हम इसको कट करेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप एक बार बनाएंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे और आपका बार बार बनाने का दिल करेगा। तो आप चाहे तो इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, चाहे तो मोटा कट कर सकते हैं, चाहे तो थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको इस तरह से कट कर रही हूँ। बहुत ही ईजिली तरीके से कटिंग हो जा रही है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो मैं जो इसका पीस है वो बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा छोटा नहीं रखूँगी। तो देखिए इस तरीके से कट कर लिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाएगा।
तो यहाँ पे ये देखिए जो किनारे वाला भाग होता उसको हम सबसे पहले निकालेंगे, क्योंकि वहीं से हमारा ये पकड़ हमको मिल जाएगी। ये देखिए, और निकालने के बाद आप इसको हल्का हल्का सा साइडों से इस तरह से कर लीजिए, क्योंकि आलू के जो लच्छे होते हैं वो थोड़ा सा बिखरते हैं। तो इस तरह से ये रेडी हो चुका है। तो चलिए इसी तरीके से अपने सारे निकाल लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से सारे पीसेस को मैंने निकाल लिया। आप इस तरीके से निकाल के इसे आप अपने डिब्बे में भर के रख सकते हैं और जब आपका दिल करे आप निकाल के बना सकते हैं और बना के रख देंगे तो पूरे हफ्ते की फुर्सत। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए तेल को मैंने बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है। जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस रेसिपी को हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, नहीं तो क्या होगा ऊपर से तो कलर आ जाएगा लेकिन ऊपर से तो ये देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे लेकिन अंदर से खस्ता नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए अगर आपका पैन बहुत ज़्यादा बड़ा है या कढ़ाई जो भी ले रहे हैं थोड़ी सी भारी और फैली हुई लेंगे तो आप एक बार में बहुत सारा बना पाएंगे। अब इसको हम दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे और दो मिनट के बाद टर्न करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बार में तीन ही डाला है क्योंकि इससे ज़्यादा मेरे में नहीं आ पाएगा। अगर आप में ज़्यादा आ पाए तो आप चार से पाँच बना सकते हैं। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। अब इसको हम टर्न कर देंगे इस तरीके से और दूसरे साइड भी इसको हम दो मिनट पका लेंगे। टोटल इसको बनने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसको खा के मज़ा आ जाएगा और आप इसके सामने समोसा, कचौड़ी और पकौड़ी तीनों भूल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से पकते हुए। ये देखिए दोनों ही साइड से बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। यहाँ पे दस सेकंड मैंने इसको हाई फ्लेम पे कर दिया और इस तरीके से अलटते पलटते हुए इसको हम वापस से सेक लेंगे, जिससे क्या होगा ये बहुत ही अच्छे से करारे हो जाएंगे। और देख सकते हैं लुक कितना सुंदर आ रहा है। अब इसको हम फटाफट निकाल लेंगे छन्ने में ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। ये देखिए यहाँ पे हमें दोबारा बनाने के लिए तेल को फिर से गर्म कर लेना है। जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम अपना बाकी वाला भी बना लेंगे। तो चलिए बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जग कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। सिर्फ दो आलू से बहुत ही मज़ेदार सा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है, जो खाने में जितना ज़्यादा मज़ेदार है बनाने में से ज़्यादा आसान है। देखिए कितना ज़्यादा Crispy है। तो Crispy है तो इसका मतलब ये नहीं कि अंदर से हार्ड है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। लच्छे देख सकते हैं कितने ज़्यादा खिले खिले से हैं। और इस वाली चटनी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। आप एक बार इस रेसिपी को इस चटनी के साथ खा के देखेंगे आपको मज़ा आ जाएगा। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बिल्कुल माउथ मेल्टिंग बना है, अंदर से सॉफ्ट है, ऊपर से Crispy और करारा है। और इसे आप केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इस रेसिपी को आप बच्चों को टिफिन बॉक्स में, पति को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है, पूरे हफ्ते बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई, पहली वाली या दूसरी वाली, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ रेसिपी को फैमिली एंड फ्रेंड के साथ दिल खोल के शेयर करने के साथ साथ रेसिपी को एक लाइक ज़रूर देना और मेरी मेहनत को फैमिली एंड फ्रेंड के साथ दिल खोल के शेयर करना। मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Love you all, bye and take care.